तो फ्रेंड्स, अगर आपने ये वाली सेटिंग ऑन नहीं की तो आपका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। अगर आप फेसबुक पे काम करते हैं, आप रील्स वगैरह बनाते हैं या आप ओरिजिनल क्रिएटर हैं, तो अगर आज की सेटिंग आप ऑन कर लेंगे तो आप आने वाले दिनों में बहुत ही आसान हो जाएंगे। ये वाली सेटिंग अगर आप ऑन नहीं करेंगे तो आपकी हो सकता है फेसबुक आईडी जिसके अंदर मोनेटाइज पेज पड़े हुए हैं या आपकी ओरिजिनल फेसबुक आईडी है वो डिसेबल हो सकती है। तो ये सेटिंग आपके लिए बहुत जरूरी है। मैं टू फैक्टर सेटिंग की बात नहीं कर रहा, मैं एक ऐसी सेटिंग की बात कर रहा हूं जिसका आपको नहीं पता। और अगर आज की वीडियो आप पूरी देख लेते हैं तो आप इजीली ये सेटिंग अपने आईडी के ऊपर लगा के अपनी आईडी को मुकम्मल सिक्योर और सेव कर सकेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूं आपके पास सबसे पहले आ सके। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे और अपनी ये वाली सेटिंग ऑन करते हैं। तो चले मोबाइल की स्क्रीन पे।
तो हम आ गए हैं मोबाइल की स्क्रीन पे। तो यहाँ सबसे पहले आपने अपनी फेसबुक आईडी ओपन कर लेनी है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपने सेटिंग में आ जाना है। जैसे आप सेटिंग में आएंगे तो यहाँ पे फिर आपने सेटिंग में आना है और उसके बाद यहाँ पे आपको बहुत सारी सेटिंग्स ओपन होकर नज़र आ जाएंगी। लेकिन यहाँ पे सबसे पहली चीज़ जो आपने करनी है ना, आपने अपने मोबाइल की टू फैक्टर ऑन कर लेनी है। ये पहली चीज़ है और हर किसी को ये पता है। उसके बाद आपने यहाँ पे ना अपनी फेसबुक आईडी पे जितनी भी लोकेशन है ना उसको लॉग आउट करना है और उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे सिक्योरिटी एंड लॉगिन पे आ जाना है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे आपके सामने एक विंडो ओपन होके आ जाएगी जिसपे ऊपर आपको लिखा होगा कि आपका मतलब जो आईडी है ना, जो फेसबुक आईडी है वो कहाँ पे लॉगिन है। तो यहाँ पे आप सी ऑल पे क्लिक करेंगे ना तो आपको पता चल जाएगा कि मेरी फेसबुक आईडी किस किस डिवाइस में लॉगिन है। होता यह है कि बहुत सारे ऐसे दोस्त जो कि अपना मोबाइल सेल करते हैं या अपनी RDP change करते हैं तो उनकी लोकेशन वहां से लॉग आउट नहीं होती, वहां से उनको एक्सेस करना ईजी होता है। हमने सेव टू ब्राउजर किया होता है। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे आके आपने लॉग आउट टू ऑल कर लेना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है, लेकिन बहुत सारे बंदे मतलब इसको इग्नोर करते हैं और छोड़ देते हैं। अगर आप हफ्ते में एक दो दफ़ा ये चीज़ चेक कर लेंगे तो आप नुकसान से बच जाएंगे। तो यहाँ पे लॉग आउट कर लेते हैं। जैसे ही आप लॉग आउट करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरी आईडी सिर्फ इसी आईफोन में मतलब सेव है, इसके अलावा कोई और ब्राउजर में नहीं है। तो ये चीज़ आपने कर लेनी है। उसके बाद आपने यहाँ पे सिक्योरिटी चेकअप पे भी क्लिक कर लेना है कि हमारा टू फैक्टर ऑन है और हमारा नोटिफिकेशन ऑन है कि जब कोई लॉगिन करने की कोशिश करे हमें नोटिफिकेशन आ जाए। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने यहाँ पे टू फैक्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने मतलब टू फैक्टर के अलावा नीचे तीन ऑप्शनें आ रही हैं। इनमें से एक ऑप्शन आपने ऑन कर लेना है जिससे आपको मतलब बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो यहाँ पे ऑन करने के लिए इसका पासवर्ड दरकार है, आपने पासवर्ड लगा लेना और कुछ इस तरह के कोड्स आपके सामने आ जाएंगे, आपने इनको कॉपी कर लेना है। और अगर आप ये कोड मतलब अपने पास कॉपी करके रख लेते हैं तो आप इन कोड को यूज़ कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं आगे चल के बताता हूँ, लेकिन अगर ये कोड आप यूज़ कर लेंगे तो उसके बाद नया कोड भी आप ले सकते हैं। गेट न्यू कोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये देखें नए कोड जनरेट होके आ गए हैं। अब एक कोड एक बार ही यूज़ होगा। अगर आप ये सारे कोड यूज़ कर लेते हैं तो आपने अपनी आईडी पे आके नए कोड दोबारा जनरेट कर लेने हैं। इनका फ़ायदा क्या है कि अगर आप अपना फ़ोन मतलब लॉस हो चुका है और उसमें आपका फ़ोन नंबर या आपका मोबाइल नंबर मतलब एक्सेस नहीं हो रहा तो आप कैसे टू फैक्टर कोड के अलावा अपनी आईडी ओपन करेंगे। बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो कि क्लोन आईडी यूज़ करते हैं और उनका मतलब टू फैक्टर कोड सिर्फ उनके नंबर पे जाता है। लेकिन यहाँ पे मैंने अपनी आईडी लॉग आउट किया और यहाँ पे मैं इसको दोबारा लॉगिन करूंगा कोड के जरिए। तो ये देखिए ये कह रहा है कि लॉगिन कोड दरकार है जो कि हमने आपको फॉरवर्ड कर दिया, लेकिन मुझे कोई मैसेज नहीं आया। यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब मैं क्या करूँगा, मैं वही कोड जो मैंने अभी स्क्रीनशॉट लिया है उनसे कॉपी करूंगा और वहां पे जाके पुट कर दूंगा और दिखाऊंगा कि ये वाले कोड टू फैक्टर से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये वाले कोड अभी यूज़ कर सकता हूँ। तो इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ। जैसे ही मैं कॉपी करूँगा तो यहाँ पे आके मैं पेस्ट कर दूंगा। ठीक है, पेस्ट करने के बाद यहाँ पे इसके अंदर जो स्पेस है वो मैं ख़त्म कर दूंगा ताकि मतलब ये टू फैक्टर कोड वाला यूज़ हो सके। तो जैसे मैंने इसको मतलब ये देखिए किया, लॉगिन किया तो यहाँ पे ये हमारी आईडी लॉग आउट होके सॉरी लॉगिन होके आ गई है। अब यहाँ पे मैंने टू फैक्टर कोड भी नहीं लगाया और मेरी आईडी लॉगिन होके आ गई है। मैं इसको सेव कर दूंगा। तो इस तरह आप इस कोड को यूज़ करते हुए अपनी वो वाली सेटिंग ऑन कर लेंगे जिससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। बहुत सारे दोस्तों को इस चीज़ का नहीं पता था, अगर वो ये वाली सेटिंग ऑन कर लेते हैं तो अगर उनका फ़ोन या टू फैक्टर कोड उनके सिम पे नहीं आ रहा तो वो इस कोड की मदद से अपनी आईडी को लॉगिन करके अपने पेजेस तक एक्सेस ले सकते हैं। होप्स हो कि ये वाली वीडियो अब आपको कोई भी नहीं बताएगा क्योंकि ये वाली सेटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आज की वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर दें। मिलते हैं एक और अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपने भाई को दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।